नगरोटा विधान सभासे कॉंग्रस प्रताश्री आरेस बाली ने आज नमांकन पत्र भरा उनके नमांकन के लिए हजारों लोग अपना अशिर्वात देने ओबिसी भवन नगरोटा बगवा में पहुंचे वहीं आरेस बाली ने चामुंडा माता, नारदा शारदा माता और बरजेश्वरी माता से आशिरवात लिया आरेस बाली ने नमांकन पत्र भड़ने से पहले नगरोटा मारकेट में जाकर सबसे आशिरवाद लिया जिसके बाद OBC भवन पहुंचने पर उनका भव्वे स्वागत हुआ एजरान लोगों को संबोधित करते हुए आरेस बाली ने जियास बाली को याद करते हुए कहा कि विकास पुरुष शारिरिक रूप से आज हमारे बीच नहीं है लेकिन वे आज भी हमारे दिल में और नगरोटा की बुलन आवाज में हमेशा जिन्दा रहेंगे उन्होंने कहा कि नगरोटा बगवांक शित्र की सारी जन्ता को एक माला में पिरोकर रखा जाएगा उन्होंने कहा कि अगामी विधान सभा चुनावों में शित्र की जन्ता कॉंगरिस पार्टी के पक्ष में अपना मद्दान करेगी और निश्चित रूप से प्रदेश में इस बार फिर से कॉंग्रिस की सरकार सत्ता में आएगी इसे बेच भाषपा सरकार पर हमला करते हुए आरसबारी ने कहा कि अक्षम भाषपा सरकार के ब्रष्टाचार, बेरुज़गारी और जूटे वादों के खिलाफ लोग उठ खड़े हुए हैं भाषपा की हार जनता की जेत होगी और हिमाचल में नया सवेरा होगा पर अगर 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 मेरी दर्खवास दिक कोई है कि सारी दुनिया दिखे एतिन जार आदमी ती जार आदमी लगे जालो तुहां सारे से लगता है एतिन जार जार आदमी ती जार आदमी लगे तो जोश भी तिस तरह दा हो है अज जहां विकास पुरु शिरी जी एस बाली जी याद करना है अगर मैं अपने पिता जी याद करा तो अड़े माता पिता भी मेरे पिता माता पिता दे तरह है अगर मैं अगर मैं अगर मैं अगर मैं अगर मैं वह पूरी जान लानी है नारे बाची चीचे कोई कमी न हो है क्योंकि उनता अगर है